आज पता चलेगा किसमें कितना है दम। हंड्रेड डेज ऑफ कोड के इस वीडियो में आप लोग को एक एक्सरसाइज मिलेगी और आज के दिन आपको करनी होगी इस एक्सरसाइज को सॉल्व, और उसके बाद आप लोग को मुझे देना होगा इसका सॉल्यूशन। पता चल जाएगा कौन करेगा, है दम तो करना सॉल्व। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं बताता हूँ कि क्या क्वेश्चन है जो कि आपको सॉल्व करना है। सो गाइस, अब मैं सबसे पहले आप लोग को बताना चाहूँगा ऑपरेटर्स के बारे में और ऑपरेटर्स क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, और उसके बाद मैं आप लोगों को एक एक्सरसाइज दूंगा। तो ऑपरेटर्स सिंपल सी चीज़ है यार, हम लोगों ने जो मैथमेटिक्स में पढ़ी हुई है, अगर आप लोग क्लास फाइव के भी हैं ना तब भी आप लोग को पता होना चाहिए ऑपरेटर क्या होता है। अगर आप फोर्थ क्लास में इस वीडियो को देख रहे हो तो सुन लो क्या होता है। एडिशन जो है फिफ्टीन प्लस सेवन, जोड़ लो दो नंबर्स को। एक एक टॉफ़ी ली आपने पंद्रह रुपये की, एक टॉफ़ी ली आपने सात रुपये की, कितने रुपये थे क्या होगा दुकानदार को? इक्कीस रुपये। नहीं, गलत जवाब, बाईस रुपये। ठीक है, ध्यान नहीं है आपका, ध्यान से सुना करो। पंद्रह प्लस सात होता है बाईस, ठीक है। सिमिलरली पंद्रह माइनस सात कितना होगा? नौ होगा, गलत जवाब, आठ होगा, ठीक है। तो, तो ध्यान बना के रखो आप लोग, ठीक है, कि मैं नौ भी बोलूँ तो एकदम आपके दिमाग के ढक्कन हो जाने चाहिए कि भाई पंद्रह माइनस सात को नौ कैसे बोल दिया इस इंसान ने, ठीक है। तो फिफ्टीन माइनस सेवन होता है क्या, मतलब आप कह रहे हो क्या पढ़ा रहा है यार, ये एट होता है, ठीक है। लेकिन मैं जस्ट आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि Python में ये सारे ऑपरेटर्स होते हैं। मल्टीप्लिकेशन आप लोग को मालूम है, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं लिख दूँ प्रिंट फाइव प्लस सिक्स, तो आप लोग जाहिर सी बात है कहोगे कि यार ये मतलब क्या सर्कस चल रहा है यहाँ पे। इसको मैं ज़रा क्लोज करता हूँ। आप कहोगे क्या सर्कस चल रहा है यार, फाइव प्लस सिक्स इलेवन होता है, वी नो दैट, ठीक है। But what if I tell you कि आप लोग, मैं इसको ज़रा फिफ्टीन कर देता हूँ यार ताकि मैं माइनस भी कर सकूँ आप लोग को बिना साइक किए, ठीक है। और मैं स्टार करूँ और फिर इसके बाद डिवाइड करूँ तो ये सारे रिजल्ट्स प्रिंट होके आ जाएंगे स्क्रीन में। छः पाँच ग्यारह होता है, पंद्रह माइनस छः नौ होता है, और फिर आपका फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय सिक्स कितना होता है यार, आपको टेबल याद नहीं, नाइन्टी होता है यार। फिर इसके बाद फिफ्टीन डिवाइडेड बाय सिक्स कितना होता है, टू पॉइंट फाइव होता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप लोग को आ, अच्छे से पता है, ठीक है, मैं क्या ही बताऊँ। लेकिन एक नया ऑपरेटर जो कि शायद कुछ लोगों के लिए नया हो सकता है, वो है फ्लोर डिवीजन ऑपरेटर। अगर मैं 2.5 का 0.5 हटा के सिर्फ 2 लेना चाहता हूँ तो मैं फ्लोर डिवीजन ऑपरेटर का इस्तेमाल करूँगा, ठीक है। एक और ऑपरेटर मॉड्यूलो ऑपरेटर, और मॉड्यूलो ऑपरेटर क्या करता है, सिंपल सा काम करता है यार मॉड्यूलो ऑपरेटर। अगर मैंने 15% सिक्स लिखा तो इसका मतलब सिंपली ये होगा कि अगर मैं 15 को 6 से डिवाइड करता हूँ, या मैं, मैं ना बहुत ही सिंपल एग्जांपल आपको देता हूँ, 5% 3 करता हूँ, अगर मैं 3 से डिवाइड करूँगा तो 2 रिमाइंडर आएगा, सिंपल सी बात है, तो ये रिमाइंडर ही देता है, ठीक है। अगर मैं 5 को 3 से भाग दूँ तो 2 रिमाइंडर आएगा, तो 2 यहाँ पर रिमाइंडर दे रहा है। 15 double divide by six, fifteen divide by six होता है 2.5, लेकिन ये डबल डिवाइड बाय लगाने के बाद 0.5 ख़त्म हो जाएगा और सिर्फ 2 बचेगा। 15 बाई सिक्स करने से 2.5, 15 मल्टीप्लाई बाई सिक्स करने से 90। तो ये सारे ऑपरेटर्स हैं जो कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन। अब एक्सपोनेंशियल ऑपरेटर जो है मैंने यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, ये डिवीजन है एक्चुअली, तो ये मैं इसको ज़रा सही कर लूँगा, ये डिवीजन ऑपरेटर है। और एक्सपोनेंशियल ऑपरेटर मैं आपको बताता हूँ क्या होता है।
प्रिंट फाइव, अगर मैं स्टार स्टार थ्री कर दूँ इसको, ठीक है, और मैं इसके बाद इसको प्रिंट करूँ तो ये five to the power three हो जाता है, five multiply by five multiply by five. मैं ज़रा इसको फिक्स करके वापस आता हूँ, ये यहाँ पर एक्सपोनेंशियल में डिवाइड कैसे लिख दिया मैंने। अब आप में से कुछ लोग कह रहे हो कि यार Repl बनाते हुए खुद ही गलती कर दी आपने तो, अरे यार हो जाती है यार गलती, ठीक है, इंसान से ही होती है गलती। अब देखो स्टार स्टार एक्सपोनेंशियल मैंने लिख दिया यहाँ पर, और ये सारे ऑपरेटर्स मैं आपको बता चुका हूँ, ट्राई आउट कर लेना खुद से। फाइव स्टार स्टार थ्री मतलब five multiply by five multiply by five तीन बार। अगर मैं फाइव स्टार स्टार फोर करूँ तो five multiply by five multiply by five multiply by five, चार बार फाइव को अगर मल्टीप्लाई करेंगे आपस में तो क्या आएगा, ठीक है, सिंपल सी चीज़ है। Two two multiply two double star four अगर मैं करूँ तो two into two into two into two, ठीक है, चार बार टू कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। सिंपल सी बात है, चला के देख लेना, सोलह ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोग को बताता हूँ, एक्सरसाइज मैंने आप लोग को जो दी है, उससे पहले मैं आप लोग को यहाँ पर एक सिंपल सी चीज़ रन करके दिखाना चाहता हूँ कि यार ये प्रोग्राम जो है आप लोग रन करना अगर आपसे एक्सरसाइज सॉल्व ना हो तो, लेकिन मैं इसको भी रन नहीं करूँगा, ठीक है, ना ही इसका एक्सप्लेनेशन मैं अभी आपको बताऊँगा, ये जस्ट मैंने आप लोग के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। आप लोग इसको तभी देखना जब आप एक्सरसाइज सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, और मुझे पता है सब लोग एक्सरसाइज सॉल्व कर पाएंगे, बहुत ही सिंपल सी एक्सरसाइज है। और इसके नेक्स्ट पेज पर आप लोग जाओगे इसी Repl के, तो यहाँ पर आप लोग को एक्सरसाइज दिखेगी जो कि है क्रिएट अ कैलकुलेटर। आप लोगों ने क्या करना है कि एक कैलकुलेटर बनाना है which is capable of performing addition, subtraction, multiplication and division operations on two numbers. दो नंबर्स पर वो ये सारे ऑपरेशंस कर पाए। दो नंबर्स आप वेरिएबल बना लेना, ठीक है। और मैं ज़्यादा हिंट नहीं दूंगा, बहुत ही सिंपल है, और आप लोग को जो है आउटपुट दिखाना है, बहुत ही सिंपल है। मैं ज़्यादा इसमें भी हिंट दे दूंगा तो यार, क्योंकि ऑलरेडी मुझे मालूम है कि कमेंट्स आने वाले हैं कि यार ये इतनी सिंपल सी एक्सरसाइज बन देने का पॉइंट क्या है। पॉइंट ये है यार कि बहुत सारे लोग अभी प्रोग्रामिंग से स्टार्ट आउट कर रहे हैं, तो उन लोगों को कॉन्फिडेंस देना और उन लोग को, उन लोग के अंदर प्रोग्रामिंग की जो क्यूरियोसिटी है ना उसको जगाना, ठीक है। आई होप कि मज़ा आएगा आपको इसमें। अब एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि अगले वीडियो में, राइट नेक्स्ट वीडियो में, मैं ये बात भी अनाउंस कर रहा हूँ कि ये है वीडियो नंबर 7 हमारा, day six, sorry day seven, day eight पे हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और मैं उन लोगों को शाउट आउट दूंगा जो लोग इसको सॉल्व करेंगे। आप उन्हें करना क्या है मैं आपको ये भी बताता हूँ, वरना आप बोलोगे यार बताया नहीं। आपने सिंपली क्या करना है कि इसके Repl के कवर पेज पे जाना है, आप लोग को कुछ इस तरह से ये Repl दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे आपने क्या करना है कि अपनी Repl बनानी है, ठीक है। आपने अपनी Repl बनाई, बहुत ही सिंपल सी Repl होगी आपकी, जिसमें कि ये कैलकुलेटर बनेगा। मेक श्योर कि वो ये रन बटन दबाने से रन हो। Python सेलेक्ट करके आप Repl बनाएं अपनी, और उसके बाद आप उस Repl का लिंक यहाँ कमेंट कर दें। ये, ये कमेंट सेक्शन है इस वाली Repl का, डे 7 के Repl के कमेंट सेक्शन में आपकी Repl होनी चाहिए, और आप मुझे कमेंट सेक्शन में और Replit के कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। क्योंकि उससे क्या होगा कि मैं आप लोग का डायरेक्टली यहाँ से खोल लूँगा Repl और सिंपली आपकी Repl में एक्सेस कर पाऊँगा, और मैं शाउट आउट देने वाला हूँ उन लोगों को जो कि इसको जल्दी सॉल्व करते हैं। लेकिन जल्दी के चक्कर में गलत मत कर देना, अगर आप अभी स्टार्ट आउट करें, टाइम लेके करो यार, कंपटीशन किसी से नहीं है, इट्स जस्ट अबाउट, मैं बस ये चाहता हूँ कि आप करो, आप करो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पहले करो इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है, बिलीव मी, बिल्कुल भी नहीं है। और आप भी टाइम के साथ ये चीज़ समझोगे, बिल्कुल भी नहीं है। कंपटीशन अपने आप से करो सिर्फ, ठीक है। किसी को नहीं हराना है, खुद जीतना है, खुद आगे बढ़ना है, ठीक है। इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करता हूँ। अगर आपने अभी तक Playlist एक्सेस नहीं करी तो Playlist को एक्सेस करें, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करें, यहाँ क्लिक करके सेव करें। आप इस वीडियो को नेक्स्ट में देख रहे हैं। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.